अर्थे विवस्था के मोर्चे पर विपक्ष केन सरकार को लगातार निशाने पर ले रहा है। इसी बीच योग गुरू रामदेव ने शुकुरवार को बयान दिया है कि सरकार को महंगाई और विरोजगारी के मुद्दे पर काम करना चाहिए। योग गुरू रामदेव ने शुकुरवार को प्रेस कॉन्फरेंस कर साल 2020 के लिए अपने अजेंडे को सामने रखा। जितना भी चाहिए वो आर्थिक रूप से चाहिए सामजिक रूप से चाहिए राजरेतिक रूप से जो अन्याय है किसी भी प्रकार का शोशन है उस भेदभाव को दूर करके सबको बराबरी से देश में जीने का हक मिले और देश के हर एक नागरिक को इतने गोरोंश के कोई नागरिक होता है एक सिटिजन होता है तो उसी रतान के बोलता है मैं यूएस का सिटिजन हूँ अब पतंजली और रुची सोया का आप दोनों का देखेंगे तो ये अभी दोनों ग्रुप का एजे ग्रुप देखेंगे तो ये पत्चीस हजार करोड के आसपास होगा चूंकि पतंजली के कुछ सबसीडरी भी है हमारी चाहे वो हमारी डेरी है चाहे हमारा पतंजली ग्रामोद्योग है या हमारा परिवहन है ऐसे कुल मिला करके दोनों पत्चीस ह अजार करोड इस बार के फैनेंशल एर में पहुंच जाएंगे और अगले फैनेंशल एर में मैंने कहा वो करीब 30-40 अजार करोड के बीच में होंगे माने अभी तक FMCG में यूनिलिवर नंबर वन हुआ करता था अब अगले साल से FMCG में पतंजली देश का नंबर वन होगा और कुछ सालों में दुनिया का नंबर वन होगा